जहां एक तरफ चीन में आर्थिक तबाही का बम फूट गया है और कर्जे का बम फूटा है, तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने यूएस, यूके और यूएई में कौन सा बड़ा गेम खेल दिया है। और ये गेम जहां एक तरफ 3,339 मिलियन डॉलर का है, तो वहीं दूसरी तरफ 4,593 मिलियन डॉलर का है। जानेंगे क्या है मामला, क्यों भारत चीन के पद चिन्हों पर चलते हुए इन देशों में अपना कब्जा जमा रहा है। इसके अलावे बहुत कुछ, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक पुरानी कहावत है, गुरु गुड़ और चेला चीनी। इस वक्त यही हाल हो गया है। दुनिया भर में आर्थिक तौर पर अपने आप को कैसे मजबूत करना है, इसका प्रमुख सूत्रधार था अमेरिका। लेकिन अमेरिका में एक चीज अच्छी थी, अमेरिका आर्थिक मामलों में धोखे का सहारा नहीं लेता था। अगर किसी कस्टमर को, किसी क्लाइंट को कुछ बेचा है तो वो सामान वैसा ही निकलेगा जैसा अमेरिका ने बताया है। ये बात तो बिल्कुल अभी भी लागू होती है। लेकिन चीन के साथ ऐसा नहीं रहा है। चीन ने व्यापार की हर नीति को तोड़ा है। डुप्लीकेट सामान बनाना हो, कमजोर सामान बनाना हो, प्रॉफिट जिससे ज्यादा हो वो बनाना हो, वो सारे काम करके चीन ने अपने आप को आर्थिक तौर पर मजबूत किया। लेकिन अब बहुत बड़ी मुसीबत चीन के ऊपर टूट चुकी है और ये एक बड़े बम के रूप में है, कर्जे का बम जो फूट पड़ा है चीन के अंदर। अभी हमने देखा किस तरीके से दंगे और प्रदर्शन होने लगे चीन के अंदर, जब बैंकों ने मना कर दिया, वो भी हेनान प्रांत के बड़े बैंकों ने मना कर दिया करीब 6-7 महीने से कि आम लोग पैसा नहीं निकाल सकते हैं, मतलब अपना ही पैसा निकालना मुश्किल हो गया। तब पता चला कि नहीं, इन बैंकों के पास पैसे हो गए हैं खत्म। और अब जो चीजें निकल कर आ रही हैं वो और भी भयावह स्थिति को बता रही हैं। जो भयावह स्थिति है वो ये है कि छोटे छोटे बैंक जो इन बड़े बैंकों को रिपोर्ट करते हैं, उन बैंकों के पास कैश फ्लो खत्म हो गया है, उनके एसेट्स बर्बाद हो चुके हैं। सिर्फ हेनान प्रांत की बात करें तो 40 बिलियन युआन यानी कि 6 बिलियन डॉलर का यहाँ पर एसेट्स होना चाहिए और जो कस्टमर हैं वो करीब 4 लाख कस्टमर है। लेकिन ये फाइनेंशियल सिस्टम पूरी तरीके से बैठ गया है। अब जब ये प्रदर्शन करने आए तो यहाँ पर दंगे होने लगे, यहाँ मार मार कर इन्हें भगाया जाने लगा। और जैसा कि हमने आपको अपनी पिछली खबर में बताया था, देखा जाता है किसी भी प्रांत का, किसी भी सिस्टम का जीडीपी और कर्जे का रेशियो क्या है। कोई भी सिस्टम जो एक व्यापार चलाता है, जहां पैसे का लेन देन होता है, वहां पर जीडीपी और जो कर्जा लिया गया है उसकी तुलना हमेशा होती है। जैसा कि ये 60% से जैसे ऊपर जाएगा, वैसे ही खतरे की निशानी के ऊपर चला जाएगा। अब हुआ यह है कि China की बैंकिंग सिस्टम, ये सिर्फ हैनान की बात नहीं है, पूरे के पूरे China का बैंकिंग सिस्टम का कर्ज और जीडीपी का रेशियो है 264%, यानी ये बहुत आगे निकल चुका है। साधारण भाषा में समझिए क्या हुआ है। दरअसल हुआ ये है कि चीन के रियल एस्टेट सेक्टर ने, चीन के और भी कई सेक्टर ने पैसे कर्जे पे लिए बैंक से, चीन के टेक सेक्टर ने भी पैसे लिए कर्ज पे चीन से। अब रियल एस्टेट ने पूरा सिटी का सिटी बसा दिया, खरीदने वाला कोई नहीं है। वैसे ही टेक कंपनियों ने उछाल तो दिखाया, लेकिन टेक कंपनियों की उछाल से डर गए जिनपिंग और उन्होंने उस पर बारिश करनी शुरू कर दी अपने कोड़ों की। हालात ऐसे हो गए कि वो भी पीछे हटने लगे। अब इस स्थिति में जहां घोस्ट सिटी बन गया, खरीदने वाला कोई नहीं है, वैसे में जो उन्होंने कर्जा लिया था वो कर्जा डूबने लगा। एक वक्त था अंधाधुंध बाढ़ सी आ गई थी रियल एस्टेट सेक्टर में चीन के अंदर पैसे लगाने की, और ये बिल्कुल धराशाही होता हुआ गिर गया। अब यही वजह है कि 264% जो कि डेंजर से काफी आगे निकल चुका है चीन का पूरा का पूरा बैंकिंग सिस्टम। और ये सिर्फ इंटरनल ही बात नहीं है, चीन के बैंकों ने दुनिया भर में कई देशों को कर्ज दिया। और अभी हालात कैसे हो गए हैं, हालात ऐसे हो गए हैं कि दुनिया भर के अधिकांश देश उस कर्जे को लौटा नहीं पा रहे हैं और प्रॉफिट बिल्कुल भी उस उम्मीद जैसी नहीं हो रही है जैसा चीन ने सोचा था। तो एक पूरा बड़ा आर्थिक बम फूटने को तैयार है, किसी भी समय ये फटेगा और फटेगा तो चीन के लिए सबसे बड़ी तबाही लेकर आएगा। इतिहास की सबसे भयंकर घटना होगी तो वो चीन में होगी। वहीं दूसरी तरफ जहां एक तरफ चीन के आर्थिक हालात ये हैं, तो दूसरी तरफ भारत का एक अलग ही कहानी देखने को मिल रहा है। इतिहास में जो नहीं हुआ था वो भारत में देखने को मिल रहा है। चाहे अमेरिका की बात करें, चाहे चीन की बात करें, ये क्या करते हैं, दूसरे देशों की कंपनियों में बड़ा निवेश करते हैं। और इस निवेश से फायदा क्या होता है? फायदा ये होता है कि एक तो उस देश में एक होल्ड बन जाता है, एक पकड़ बन जाती है, और दूसरी बड़ी बात ये होती है कि मुनाफा अलग होता है। अपनी उठती गिरती बढ़ती नीचे आती या ऊपर जाती करेंसी के अलग कंपनियों को फायदा होता है, और कंपनी को फायदा मतलब वो पैसा घूम फिर कर देश के फायदे के लिए भी इस्तेमाल होता है। पर भारत अगर कुछ साल पहले तक की बात करें तो भारत इस चीज में बिल्कुल भी सक्षम नहीं था। अब तक ऐसा होता था जैसे कि भारत दुनिया भर को मनाता था, आप आइए हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट कीजिए। लेकिन हाँ, इधर भी जब से महामारी फैली है तब से FDI के यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के रूल्स वगैरह बदले गए और बदल कर थोड़े China के प्रति टाइट कर दिए गए हैं। लेकिन एक अलग ही चीज देखने को मिला, और ये देखने को मिला भारत के हाल के ट्रांजैक्शन में मई महीने में 2022 में जब देखा गया तो देखा ये गया कि भारत से 803 मिलियन डॉलर चले गए हैं विदेश। अब ये विदेश किस रूप में गए हैं? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के रूप में, यानी इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है। ये इन्वेस्टमेंट कहाँ पे हुआ है? तो जहाँ 25% करीब 101 अमेरिका में इन्वेस्टमेंट किया गया है। वहीं इसके अलावे थोड़ा आश्चर्य हुआ, यूनाइटेड अरब अमीरात में 53, वहीं ब्रिटेन में 40 और सिंगापुर में 44 मिलियन डॉलर के इन्वेस्टमेंट किए गए हैं। इसके अलावे बांग्लादेश है, Australia है, Germany है, म्यांमार है और श्रीलंका भी है, जहां फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किए गए हैं। जहां अप्रैल 2022 में 4,593 मिलियन डॉलर के FDI Bharat में आए, यानी फॉरेन इन्वेस्टमेंट भारत में इतने का आया, तो वहीं भारत ने भी 3,339 मिलियन डॉलर के इन्वेस्टमेंट दुनिया के मार्केट में किए। अब इसमें कंपनियां कौन कौन सी हैं? ONGC जिसने 54 मिलियन डॉलर का म्यांमार में निवेश किया है, गेल जिसने 25 मिलियन डॉलर का निवेश USA में किया है। ऐसी कई कंपनियों के नाम आ रहे हैं जिन्होंने रिटेल, ट्रेड, रेस्टोरेंट, होटल इनके नाम पर दुनिया भर में निवेश को बढ़ाया है। ये भारत की आर्थिक मजबूती के लिए बहुत सही है। वैसे इस मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।